श्री शिवाय नमस्तुभ्यं, हर हर महादेव। दोस्तों, आप सभी जानते ही हैं कि गणेश विसर्जन के बाद आने वाली है पूर्णिमा की विशेष रात्रि और पूज्य गुरुदेव कहते हैं कि इस विशेष रात्रि में आपको एक ऐसा विशेष उपाय करना है जो आपके जीवन में हर प्रकार की समस्या को दूर करने में बहुत ही असरकारक रहेगा। पूज्य गुरु जी ने कहा है कि पितृपक्ष में पड़ने वाली यह अंतिम पूर्णिमा है और जिसमें आपको चावल के दाने से आपको जो उपाय बताए हैं वह करने हैं, जो आपको धन की समस्या दूर करने में, आपको धन दान की प्राप्ति करने में और आपको रोगों को, जो भी आपके रोग है आपके घर में वह दूर कर देंगे। आपकी बड़ी से बड़ी मनोकामना पूरी कर देंगे। आपकी जो भी नौकरी या व्यवसाय को लेके आप परेशान है और तो वो भी दूर हो जाएगी। तो चलिए जानते हैं पूज्य गुरुजी द्वारा बताए गए इन विशेष उपाय के बारे में। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और कमेंट में हर हर महादेव जरूर लिख दीजिएगा। देखिए, पूज्य गुरुजी द्वारा बताए गए इन उपायों को बहुत ही अच्छी तरह से आपको बताएंगे। इनमें से जो भी उपाय आप करना चाहे वह कर सकते हैं। पूज्य गुरुजी ने कहा है पूर्णिमा शुक्रवार के दिन पड़ रही है और शुक्रवार का दिन होता है माँ लक्ष्मी जी का दिन, इसीलिए इस पूर्णिमा की रात्रि को या पूरे दिन में किसी भी समय इस चावल का उपाय आप कर लेंगे तो गुरुजी ने कहा है कि आपके घर में कभी भी धन धान की कमी नहीं होगी और आपकी जो भी मनोकामना है वह सभी पूरी हो जाएगी। तो चलिए बताते हैं आपको पूज्य गुरुजी द्वारा बताए गए इस खास उपाय के बारे में। इस उपाय में आपको सिर्फ एक चावल का दाना लेना है और एक बेलपत्र लेना है। जो चावल का दाना है वो भी कहीं से खंडित नहीं होना चाहिए और जो बेलपत्र है वो भी आपको कहीं से खंडित नहीं होना चाहिए, ऐसा ही लेना है। अगर आपके पास बेलपत्र नहीं है तो आप शिवलिंग के ऊपर से बेलपत्र लेके उसे शुद्ध जल से धो ले, फिर उसको ले सकते हैं। फिर आपको लेना है एक लोटा जल, जो आपको घर से ही भर के जाना है, शुद्ध जल को लेके जाना है। फिर इन तीनों सामग्री को लेके आपको चले जाना है मंदिर में। देखिए, पूज्य गुरुजी ने कहा है कि पूर्णिमा की विशेष तिथि में रात्रि का बहुत ही महत्व होता है, इसलिए आप प्रयत्न कीजिए कि अगर रात्रि में आप यह उपाय कर ले तो बहुत ही अच्छा होगा। पर अगर आप रात को नहीं कर सकते हैं तो सुबह भी कर सकते हैं। तो पहले आपको जो आप चावल साथ में लेके गए हैं उस चावल को शिवलिंग के ऊपर श्री शिवाय नमस्तुभ्यं का जाप करके आपको वो चावल शिवलिंग के ऊपर चढ़ा देना है। फिर आप जो बेलपत्र साथ में लेके गए हैं उसे भी शिवलिंग के ऊपर आपकी जो भी मनोकामना है उसकी प्रार्थना करके शिवलिंग के ऊपर आपको उसे चढ़ा देना है। ध्यान लगातार श्री शिवाय नमस्तुभ्यं का जाप करके ही चढ़ा दीजिएगा। और आप जो एक लोटा जल लेके आए हैं उसे भी श्री शिवाय नमस्तुभ्यम या चंद्रमौलेश्वर महादेव का नाम लेके चढ़ा दीजिए। इस जल को चढ़ाने के लिए आपको पता ही है कि शिव जी के शिवलिंग के ऊपर धीरे धीरे इस जल को चढ़ाना है। तो फिर उस जल को जहाँ से भी आपने चढ़ाया है, वो जल जब जलाधारी से नीचे गिर रहा होगा तो उस जल को आपको अपने दोनों हाथ में लेके उंगली से उसको आपको अपने नेत्र पे लगा देना है। आपके नेत्र पे लगा देने से आपकी जो भी मनोकामना है वह भोलेनाथ जरूर पूरी करेंगे। पूज्य गुरुजी ने कहा है कि अगर पूर्णिमा के दिन यह उपाय आप कर लेते हैं तो महादेव की कृपा से आपके ऊपर जो भी कर्जा है, अगर आपके ऊपर आपके घर में जो भी समस्या है वो सभी दूर हो जाएगी और आपकी सभी मनोकामना जरूर पूरी होगी। अब आपको बताएंगे हम इसमें आपको जो भी दूसरा उपाय बताने वाले हैं वो आपके घर में जो भी रोग होता है वो सभी रोगों से मुक्ति दिलाने के लिए है। और इस उपाय में आपको सिर्फ एक चावल का दाना ही लेना है। और देखिए, पूर्णिमा की तिथि के दिन कोई भी सफेद रंग की वस्तु से महादेव के ऊपर चढ़ाने से आपकी सारी मनोकामना पूरी हो जाती है। इसके बाद आपको एक लोटा जल लेना है और शिवलिंग के पास जाकर आपको यह एक चावल का दाना जल में डालकर, जो आप जल लेके गए हैं उसमें वह चावल का दाना डाल देना है और उसे शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना है। अगर अगर आप धन धान्य के लिए यह उपाय कर रहे हैं तो आपको शुक्रेश्वर महादेव, शुक्रे शुक्रेश्वर महादेव का नाम लेके इसे समर्पित करना है इस जल को। पर अगर आपके घर में कोई व्यक्ति बीमार है तो आपको यह जल कुंदकेश्वर महादेव के नाम से समर्पित करना है। फिर इसके बाद अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा समस्या है, बहुत विघ्न चल रहा है, तो आपको चंद्रमौली महादेव का स्मरण करके इस जल को समर्पित कर देना है। आपको ध्यान रखना है कि इन तीनों में से एक उपाय के लिए ही यह प्रार्थना करें। पूज्य गुरुजी ने कहा है कि यह उपाय करने से आपके घर में जो भी रोग है, जो भी आपके घर में समस्या है और जो भी आपके मन में जो भी आपकी मनोकामना है वो सभी पूरी हो जाएगी। तो यह उपाय आपको पूर्णिमा के दिन ही करना है। तो यह खास उपाय अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।